हे गाइस, तो अगर आपके samsung के स्मार्टफोन में One UI 5.1 का update आया है तो इन पांच features को आपको ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए। सबसे पहला टेक स्क्रीनशॉट का। अगर आप इससे पहले कोई भी एंड्रॉयड स्मार्टफोन यूज़ करते थे तो आप लोग थ्री फिंगर वाला जो स्क्रीनशॉट है इसे आप, क्योंकि samsung के फ़ोन में ये फीचर है ही नहीं। लेकिन One UI 5.1 update के बाद एक नया स्क्रीनशॉट का फीचर आ चुका है जो आप लोगों को नोटिफिकेशन कंट्रोल सेंटर में देखने को मिलेगा।
सबसे पहले तो आपको यहाँ पे प्लस वाले आइकन के ऊपर जाके नोट टेक स्क्रीनशॉट को ऐड करना है। Then easily आप यहीं से टैप करके स्क्रीनशॉट ले सकते हो।
नेक्स्ट फीचर की बात करूँ तो कॉलिंग बैकग्राउंड चेंज। तो अगर आपने कोई भी कॉन्टैक्ट सेव किया है फोटोज के साथ तो अगर वो कॉल करेगा तो आपका जो कॉलिंग बैकग्राउंड है वो उसके फोटो के हिसाब से चेंज होगा।
फ़ोन एप्लीकेशन को यहाँ पे सेटिंग, यहाँ पे कॉलिंग बैकग्राउंड एंड बैकग्राउंड के अंदर आऊँ, ये जो आपका कॉल बैकग्राउंड है ये आपका चेंज होगा कॉलर प्रोफाइल पिक्चर के according.
Number three, gallery search. तो गैलरी के अंदर कोई भी फोटो वीडियो को ढूंढना अभी बहुत ज़्यादा इजी हो चुका है। सबसे पहला तो आप लोगों को एक पीपल करके टैब दिखेगा, अगर आप यहाँ पे टैप करोगे तो उस इंसान का जितने भी फोटोज वीडियोस है वो आपकी गैलरी के अंदर वो सारा शो करेगा।
वीडियोस कितना है, selfies, portrait, motion photos, hyperlapse, panorama, तो इन सब का भी यहाँ पे शॉर्टकट है एंड कितने कितने फोटोज है आप इजीली यहीं से मॉनिटर कर पाओगे।
Number four, processing speed.
Battery and device care है, इसके बाद बैटरी एंड इसके नीचे आपको यहाँ पे मोर बैटरी सेटिंग्स के अंदर आपको यहाँ पे प्रोसेसिंग स्पीड देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे तीन ऑप्शन है, ऑप्टिमाइज, हाई, मैक्सिमम। तो बाय डिफॉल्ट आपका ऑप्टिमाइज पे सेट रहेगा। अगर आप थोड़ा बहुत प्रोसेसिंग लाइक काम करना चाहते हो तो हाई पे सेट कर सकते हो। नेक्स्ट, अगर आपको थोड़ा सा और प्रोसेसिंग इंसेंटिव एप्लीकेशन यूज करना चाहते हो तो then आप मैक्सिमम पे सेट कर सकते हो।
तो इसका फ़ायदा क्या होगा, अगर आप फ़ोन में ज़्यादा मल्टीटास्किंग या फिर कोई हेवी एप्लीकेशन को रन करते हो तो उस टाइम पे देखा होगा कि फ़ोन थोड़ा सा स्लो हो जाता है, लेकिन प्रोसेसिंग स्पीड की मदद से आप अपने फ़ोन को 1.5 टाइम्स फास्ट कर पाओगे। लेकिन एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, अगर आप इस फीचर को एनेबल करते हो तो बैटरी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ड्रेन होगा एंड मे बी आपका स्मार्टफोन थोड़ा बहुत हीट भी हो सकता है। तो जिस टाइम पे आप कोई हेवी एप्लीकेशन रन कर रहे हो या फिर मल्टीटास्किंग कर रहे हो, सिर्फ उसी समय इस फीचर को एनेबल करो। एंड हाँ, ये ऑप्शन आपको नोटिफिकेशन पैनल के अंदर भी देखने को मिल जाएगा, तो सिंपली आप लोगों को शॉर्टकट के अंदर ऐड कर लेना है। एंड फिफ्थ या फिर लास्ट फीचर के बारे में बात करूँ तो ये भी काफी ज्यादा काम का फीचर है।
सिंपली आपने जो विजेट सेट करके रखा है इसके ऊपर प्रेस एंड होल्ड करना है। Then यहाँ पे एडिट स्टैक। अभी क्या करना है आप लोगों को, सिंपली यहाँ पे प्लस वाले आइकन के ऊपर टैप करना है। लाइक मैं यहाँ पे बैटरी का अगर मैं चूज करूँ तो सिंपली यहाँ पे मुझे ऐड करना है।
एंड यहाँ पे आप देख सकते हो बैटरी वाला विजेट सेक्शन ऐड हो चुका है।
तो इस फीचर की मदद से आप एक विजेट के ऊपर जो भी ये सेम साइज के अंदर है आप काफ़ी सारे मल्टीपल विजेट्स ऐड करके रख सकते हो। सिंपली आप लोगों को स्वाइप करना है एंड आप उन सारे विजेट्स को एक्सेस कर सकते हो। तो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलेगा। आपको सबसे अच्छा कौन सा फीचर लगा आप नीचे मुझे कमेंट करके बता सकते हो। लेकिन हाँ, one U I five point one के अंदर और भी ऐसे काफ़ी सारे features हमें देखने को मिलता है। तो मैंने S twenty one F E five G का one U I five point one वाला फीचर रिव्यू बनाया है। तो अगर आप samsung के कोई भी स्मार्टफोन यूज कर रहे हो तो इस वीडियो को जाके आप चेकआउट कर सकते हो। features आपको सिमिलर देखने को मिलेगा। बाकी ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.